Hello everyone, welcome to our channel join MNS academy. आज के वीडियो में हम हिस्ट्री के MCQs और वन लाइनर दोनों करेंगे, ठीक है ना। मैंने कंपाइलेशन कर दिया है और इसका पीडीएफ मैं दे दूंगी आपको telegram channel पे। तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो आप telegram channel ज्वाइन कर लेना, join MNS academy. आप हमें Instagram पे भी ज्वाइन कर सकते हैं at the rate M N S dot academy के नाम से। ओके, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बोला है the most important and ancient source of Indian philosophy is. तो इंडियन फिलोसफी की सबसे इम्पॉर्टेंट और एंशिएंट सोर्स अगर हम बोले तो वेद्स हैं, ठीक है। वेद्स कितने टाइप के होते हैं उसके बारे में भी अभी हम आगे देखते हैं। नेक्स्ट है Mahavir the founder of Jainism belong to which royal family. तो जो महावीर थे ये किस रॉयल फैमिली से बिलोंग करते थे? तो यह जंत्र का। और अगर देखा जाए तो ये कहाँ थे? बिहार में, है ना। बिहार के एक रॉयल फैमिली के थे, ये किंग थे, जैन थे, तो उधर से ही इन्होंने जैनिज़्म आया था। नेक्स्ट है the famous scholar Hemchandra was patronised by. ये इन्हें किसने पैट्रोनाइज किया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। नेक्स्ट है which animal is found in maximum number in seals of Indus civilization. तो जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी उधर कौन से एनिमल के मैक्सिमम पाए गए हैं? तो वो है राइनोसोरस। नेक्स्ट है Harappan people have trade relationship with which nation. किस नेशन के साथ उनके ट्रेड रिलेशंस थे हड़प्पन के? तो वो थे समर के साथ। नेक्स्ट है पुरुष सूक्ता इज रिलेटेड टू। तो पुरुष सूक्ता क्या है? एक वेद में, ऋग्वेद में चैप्टर टाइप का बोल सकते हैं हम, चैप्टर है। तो ये किस चीज़ से रिलेटेड है? तो उसमें कास्ट सिस्टम के बारे में बताया गया है। इंडिया में जो कास्ट सिस्टम होती थी या अभी भी होती हैं उसके बारे में। Next is according to Buddhism philosophy the theory of cause and effect is known as. तो जो बुद्धिज़्म फिलोसफी है उसके हिसाब से थ्योरी और कॉज कुछ भी होता है उसका इफेक्ट होता है, उसको क्या बोलते हैं? तो उसे बोलते हैं तृष्णा। Next is Sita land in Arthashastra are. तो अर्थशास्त्र में सीता लैंड किसको बोला गया है? Lands cultivated by the tribe. और हम बोल सकते हैं जो स्टेट ओनर्स होते थे उसको बोला जाता था, ठीक है। जिस लैंड के जैसे ओनर है, प्राइवेट ओनर है, जिनको किंग को देना पड़ता है पैसा, जैसे अभी हम गवर्नमेंट को देते हैं, हम प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं, कुछ भी रोड यूज़ करते हैं तो हमें रोड टैक्स देना होता है, तो उसी तरीके से पहले किंग टैक्स लेते थे, ठीक है। Next is the script in which Kashmiri language was originally written was. किस स्क्रिप्ट में कश्मीरी लैंग्वेज ओरिजिनली लिखी गई थी? तो ये थी खारोश्ती। नेक्स्ट है who was the first king to issue gold coin in India. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से कॉइन सिस्टम वगैरह स्टार्ट हुई थी। तो कौन से किंग थे? ये थे कुषान्स। कुषाण डायनेस्टी के जो किंग होते थे उन्होंने सबसे पहले गोल्ड कॉइन इशू करना चालू किया। कॉपर के इससे पहले आते थे, उसके गोल्ड के उसके बाद आए हैं, ठीक है।
अब, अब ये मेडिवल हिस्ट्री का है। Ibn Battuta visit India during reign of, तो किसका, अ, मतलब किसका राज चल रहा था तब ये इब्ने बतूता जो था वो इंडिया में आया था, तो तब चल रहा था मोहम्मद बिन तुगलक का राज। नेक्स्ट है jital and tanka are made of, तो ये किससे बनते थे? ये बनते थे कॉपर एंड सिल्वर से। Next is who was the king of India during the Timur invasion. तो तैमूर एक किंग बोल सकते हैं हम था, वो अफगानिस्तान का था, ठीक है, अफगान साइड का था और उसने इंडिया पे इन्वेड किया था। तो ये जब इसने इन्वेड किया था तो इंडिया में किंग कौन था ये पूछा जा रहा है। तब इंडिया में किंग था सुल्तान मोहम्मद। नेक्स्ट है the aim of establishing Vijayanagar kingdom was to, तो ये विजयनगर किंगडम जो बना था ये क्यों बना था कि सेफगार्ड किया जाए हिंदू इंटरेस्ट को, मतलब जो लोग हिंदूज में, अ, बिलीव करते हैं उनको सेव किया जाए। नेक्स्ट है social result of Bhakti movement was, जो भक्ति मूवमेंट थी इसका सोशल रिजल्ट क्या हुआ, तो इसका रिजल्ट हुआ rise of status of women. Womens के स्टेटस में वुमेंस को अभी भी मतलब उतना इज्जत नहीं मिलता है जितना मेंस को मिलता है, और पहले के ज़माने में तो और भी नहीं मिलता था। अगर आपने देखा होगा मूवी, आपने थोड़ी हिस्ट्री वगैरह भी पढ़ी होगी तो उससे आपको पता होगा। पर जब ये भक्ति मूवमेंट स्टार्ट हुआ तो उसके बाद इनको, इनकी स्टेटस थोड़ी बढ़ गई। नेक्स्ट है Babur came in India from, कहाँ से आया था ये? फरघाना से। और ये घाना कहाँ है? ये भी अफगानिस्तान साइड है। तो अगर आप मैप देखो इंडिया का तो ये जो मतलब इधर से अभी इंडिया है, पहले तो पूरा पूरा था ना इंडिया ही पाकिस्तान वाला रीजन, तो उधर जो अफगानिस्तान था तो सारे इन्वेडर उधर से ही आते थे। सबसे पहले दिल्ली पे कब्जा करने की सोचते थे। तो ये भी था जो बाबर था ये भी घाना से आया था, अफगान से, ठीक है। नेक्स्ट है दिन पनाहा वाज एस्टेब्लिश्ड बाय, तो जो दिन पनाहा था ये किसने एस्टेब्लिश किया था? तो ये हुमायूं ने किया था और ये दिल्ली में अभी भी है, ठीक है। दिल्ली में अगर आप देखोगे तो अभी भी दिखेगा आपको। और ये क्यों किया गया था, मतलब, अ, जैसे इस्लाम धर्म है तो उसमें भी बहुत सारे अलग-अलग, जैसे हम, अ, हिंदू धर्म में भी बहुत सारे अलग-अलग गॉड्स को मानते हैं, कोई किसी को मानता है, कोई किसी, तो वैसे इस्लाम में भी होता था। तो उसको कि सारे रिलीजन का टॉलरेंस दिखाने के लिए ये बनाया गया था, ठीक है। आप गूगल पे इमेज सर्च करना, आपको इमेज भी मिल जाएगी इसकी, नहीं तो अगर आप दिल्ली में हो तो आप विजिट भी कर सकते हो। Next is what was the duty of Mir Bakshi under Mughal administration. तो मुगल एडमिनिस्ट्रेशन में मीर बख्शी का क्या रोल था? तो क्या करते थे, अकाउंट्स वगैरह को रखते थे, keeping accounts. Next is the basics of Mughal administration was, तो जो बेसिक क्या थी उनकी, उनके पास मिलिट्री पावर बहुत होती थी, ठीक है, इसलिए वो लोग बहुत जल्दी, अ, अगर आप देखोगे जो मुगल किंग्स होते थे वो कैप्चर कर लेते थे बहुत जल्दी, बिकॉज उनके पास मिलिट्री पावर होती थी, कॉइन्स वगैरह इशू करते थे। मिलिट्री कब खुश रहेगी, जब उनको टाइम पे पैसा मिलेगा।
अभी की देख लो या पहले की बात देख लो, लैंड पीसेस भी दिए जाते थे उनको और उनकी मिलिट्री काफ़ी बड़ी होती थी, ठीक है। Next is the Mughal emperor who give Surat to the East India Company was. तो कौन सा मुगल एम्परर था जिसने सूरत को ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया था? तो वो था जहांगीर। अगला अभी ये मॉडर्न हिस्ट्री का है। The first peasant movement launch by Mahatma Gandhi was. तो महात्मा गांधी के द्वारा जो पहला पेजेंट मूवमेंट लॉन्च किया गया था वो कहाँ था? सबसे पहले किया गया था चंपारण में। Next is who was regarded by Mahatma Gandhi as his political guru. तो महात्मा गांधी ने अपना पॉलिटिकल गुरु किसको माना था ये पूछा है, तो माना था उन्होंने गोपाल कृष्ण गोखले को। Next is who led salt satyagraha movement with Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi के साथ सॉल्ट सत्याग्रह मूवमेंट पे कौन गई थी? सरोजनी नायडू। इसके ऊपर एक मूवी भी है, आप देख सकते हो वो भी। नेक्स्ट है which European nation came to India first. सबसे पहले कौन आए थे? तो पोर्चुगीज आए थे, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है the Indian Independence League was set up by. तो ये जो इंडियन इंडिपेंडेंस लीग था ये किसने सेटअप किया था? ये किया था रास बिहारी बोस ने। Next who was the only governor general viceroy to assassinate in India. किसको असैसिनेट कर दिया गया था? तो ये थे लॉर्ड मेयो, इनको। अगला है the creation of Pakistan was first advocated by. तो ये सबसे पहले किसने बोला गया था कि पाकिस्तान भी बनना चाहिए? तो ये बोला था अली ब्रदर्स ने। नेक्स्ट है Ganpati festival in Maharashtra was started by. ये किसने स्टार्ट किया था? बाल गंगाधर तिलक ने। Who was the leader of Assam revolt of 1857? 1857 में जो असम रिवॉल्ट हुए थे इनका लीडर कौन था? तो इनके लीडर थे दीवान मनी राम दत्ता। नेक्स्ट है the proposal of partition of India and Pakistan was contained in. तो ये किस में था? तो ये माउंटबैटन प्लान जो था थर्ड जनवरी 1947, तो इस प्लान में ये प्रपोजल था कि इंडिया और पा, पाकिस्तान को अलग कर दिया जाएगा। अभी MCQs करेंगे तो फर्स्ट है what was the time period of Indus civilization या हड़प्पन सिविलाइजेशन। तो इसका टाइम पीरियड क्या था, कब से कब हुआ था? ऑप्शंस है 2400 BC to 1700 BC, 2400 BC to 1750 BC, 25 BC to 1700 BC, 2500 BC to 1750 BC। BC का फुल फॉर्म होता है बिफोर क्राइस्ट। इसका करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट है which was the largest site of Indus civilization. तो इंडस सिविलाइजेशन का लार्जेस्ट साइट क्या था? मोहनजोदारो, लोथल, चन्हुदारो या धोलावीरा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। इसके ऊपर एनसीईआरटी में एक चैप्टर भी है।
नेक्स्ट है चाणक्य वॉज नोन एज, चाणक्य को किस नाम से और जाना जाता था? भट्टास्वामी, राजशेखरा, विष्णुगुप्त या विशाखादत्त। तो इसको किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन सी इज करेक्ट, तो विष्णुगुप्त, ये इनका एक और नाम था या इस नाम से इनको जाना जाता था। नेक्स्ट है in Jainism perfect knowledge is refer to as. Jainism में परफेक्ट नॉलेज को किस नाम से रेफर किया जाता है? जीना, रत्ना, कैवल्यास या निर्वाणा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कैवल्या। नेक्स्ट है Ashokan inscription were first deciphered by. तो डिसाइफर मतलब जो उनकी लैंग्वेज में लिखा था उसको नॉर्मल लैंग्वेज में, अभी जो उस टाइम पे लैंग्वेज चलती थी वो हमें नहीं समझ आ रही है, ठीक है, तो उसको सबसे पहले किसने कन्वर्ट किया था? कोड लैंग्वेज बोल सकते हैं, ठीक है, कोड लैंग्वेज को कन्वर्ट करना। Buhler, Robert Sewell, James Prinsep या कॉड्रिंगटन। तो ये किया था जेम्स प्रिंसेप ने। नेक्स्ट है the first political organisation established in India 1838 was known as. 1838 में पहली पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन एस्टेब्लिश हुई थी इंडिया में, इसको किस नाम से जाना जाता था? British Indian Society, Bengal British Indian Society, Settler Association या ज़मींदारी एसोसिएशन। तो इसको बोलते थे ज़मींदारी एसोसिएशन। नेक्स्ट है the battle of Plassey was fought in. ये कब फॉट की गई थी? 1757, 1782, 1784, 48 या 1764। तो ये हुई थी 1757 में। और बैटल ऑफ प्लासी किसके बीच में हुई थी? ये हुई थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के जो नवाब थे सिराजुद्दौला, उनके बीच में। और ये हुई थी 23 जून 1757 में। ओके, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है the territory of Porus who offered strong resistance to Alexander was situated between the river of. जो पोरस की टेरिटरी थी, अलेक्जेंडर जो उस पर हमला कर रहा था, उन लोगों ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दिखाया था, मतलब उससे झगड़ा था और अपनी ज़मीन या जो भी थी वो सब जाने नहीं दिया। तो ये कहाँ, कौन से रिवर के बीच में सिचुएटेड थी ये पूछा है। Sutlej and Beas, Jhelum and Chenab, Ravi and Chenab या गंगा एंड यमुना। इसका करेक्ट आंसर है option B Jhelum and Chenab. अगला है the founder of modern education system in India was led by. तो ये फाउंडेशन किसने लेड किया था? The Charter Act of 1813, Macaulay Minutes of 1835, the Hunter Commission of 1882 या वुड्स डिस्पैच ऑफ 1854।
इसका करेक्ट आंसर है option B Macaulay's minute of 1835। Next है upliftment of background classes was the main programme of. तो ये किसका मेन प्रोग्राम या बोल सकते हैं कि उनका उनका मकसद था कि उनको अपलिफ्ट किया जाए। प्रस्थान समाज, सत्य शोधक समाज, आर्य समाज या रामाकृष्णन मिशन। तो ये जो ऑप्शन बी है सत्य शोधक समाज, ये था इनका मेन प्रोग्राम था कि बैकग्राउंड क्लासेस जो है उनकी अपलिफ्टमेंट करी जाए। नेक्स्ट है the Buddhist saint Mahayana formally came into existence during the reign of. किसका राज चल रहा था तब जो ये बुद्धिस्ट सेंट थे महायान, ये एग्जिस्टेंस में आए। अजातशत्रु, अशोका, धर्मपाल या कनिष्क। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, कनिष्क का जब राज चल रहा था तब ये जो बुद्धिस्ट सेंट थे महायान, इनकी एग्जिस्टेंस फॉर्मली आई गई। सो ये थे ten MCQs and one liner. So thanks for watching. अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।